So hello everyone, welcome back to our channel. तो गाइस देखो, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Bitcoin में सबसे ज़्यादा जो मेजर टाइमिंग्स हैं, ठीक है, आज मैं आपको पूरा डिस्कस करने वाला हूं कि कब कब मोमेंटम हमें देखने को मिल सकते हैं। ओके, देखो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको एक यहाँ पर डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि हम लोग यहाँ पर आपको कोई भी स्टॉक रिकमेंड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मैं Crypto Trading के बारे में देखो ऐसा कुछ ज़्यादा बोलूँगा नहीं। अगर आप करना चाहते हो तो मैं डीमैट अकाउंट का यूज़ करता हूँ, Delta Exchange India है, अगर वो जेन्युइन है, बिल्कुल लीगल है इंडिया में, आप Bitcoin के अंदर फ्यूचर एंड ऑप्शंस में अगर ट्रेड करना चाहते हो तो आप लीगली ट्रेड कर सकते हो Delta Exchange India के ऐप के ज़रिए। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो अगर हम लोग Bitcoin में ट्रेड करना चाहते हैं, देखो गाइस मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो भी वीडियो आज मैं बना रहा हूँ ये सिर्फ जो Bitcoin में ट्रेड करता है उनके लिए है। अगर जो इंडियन मार्केट में, सिर्फ इंडियन मार्केट में ट्रेड करता है वो इस वीडियो को अभी छोड़ के चला जाए, ये उनके लिए नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ जो Bitcoin में ट्रेड करता है उनके लिए है, ओके। तो एक मैं आपको बता दूं, और ये करेंसी पेयर्स में जो ट्रेड करता है ना, ये उनके लिए भी है। तो एक मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं कि मेजर टाइमिंग्स क्या है Bitcoin के अंदर कि एक बड़ा मूव एक्सपेक्टेड हो सकता है उस टाइम पे। तो एक चीज़ मैंने यहाँ पर एक हफ्ते से, मैं दो हफ्ते से इस पर बैक टेस्ट कर रहा हूँ, ओके। एक मैंने रिसर्च भी किया था इसके ऊपर, तो एक प्रूफ मिला मेरे को, ठीक है। तो बैक टेस्ट करने से रिजल्ट आया कि भाई हाँ, ये टाइमिंग काम करती है और इस जगह आप एक अपनी अच्छी स्ट्रैटेजी बिल्ड कर सकते हैं और ट्रेड अपना यहाँ पर लगा सकते हैं उसके अकॉर्डिंग। इस चलो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस, ओके। तो अभी देखो यहाँ पर बहुत सारे ये यहाँ पर टाइमिंग्स हैं, एशियन मार्केट के टाइमिंग्स हैं, यूरोपियन के हैं, मार्केट टाइमिंग्स हैं, नॉर्थ अमेरिकन के हैं। अभी मैं सिर्फ मार्केट टाइमिंग्स ओपन करने वाला हूँ, क्योंकि अगर आप इन आपको ये सारे जो फोटोज़ है अगर ये चाहिए तो आपको नीचे मेरे कमेंट सेक्शन में लिखना पड़ेगा फ़ोटोज़, ओके। तो मैं आपको ये सारे प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी मैं अभी मार्केट टाइमिंग्स लेता हूँ, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखो, मैं आपको ये चीज़ समझाने वाला हूँ, ये चीज़ है क्या, ओके। अभी चार्ट पे भी चलेंगे Bitcoin के, पहले आप इसको समझो। ये गाइस एन वाई एस सी, ठीक है, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है, ये है नास्डेक, ओके, और ये लंदन स्टॉक एक्सचेंज है, ये हांगकांग स्टॉक एक्सचेंज है। ये सारे कुछ स्टॉक एक्सचेंजेस है, लेकिन जो हमारे काम के ना वो सिर्फ ये दो हैं, ठीक है। ये वन, ये स्टार्टिंग का first N Y S C and Nasdaq, ठीक है, ये दोनों यूएस मार्केट है और ये लंदन मार्केट भी है वैसे तो, ओके। तो अभी हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं। आप ये जो कंट्री देख रहे हो ये यूएस के हैं दोनों, ठीक है, एन वाई एस सी और नास्डेक। तो यहाँ पर ओपनिंग टाइम देखो और ये क्लोजिंग टाइम देखो। ये गाइस जो मैं स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ, ये जो आपका टाइमिंग है या मतलब ये जो मोमेंटम आप देखना देखोगे इसके अंदर, ये सिर्फ आपको मंडे टू फ्राइडे ही देखने को मिलेगा। सैटरडे संडे इसको अवॉइड करना, क्योंकि कोई ये जो यूएस मार्केट है सैटरडे संडे क्लोज रहता है, ओके।
तो यहाँ पर देख सकते हो ओपनिंग टाइम क्या है, ये इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग है, ये चीज़ ध्यान रखना, ओके, लोकल टाइम इंडिया का। तो यहाँ पर आप देखते, देख रहे हो सेवन पी एम, यानी कि शाम को सात बजे जो एन वाई एस सी है, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है यूएस में, तो उसका जो मार्केट है वो ओपन होता है कितने बजे, सात बजे, ठीक है, शाम को सात बजे, और बंद कब होता है, रात के डेढ़ बजे, ओके। तो ये ओपनिंग टाइम है, ये क्लोजिंग टाइम है। अब हम इसके अकॉर्डिंग एक मोमेंटम कैप्चर करने वाले हैं, वो कैसे मैं आपको चीज़ बताता हूँ, ठीक है। और ये नास्डेक वाला है, ये भी सात बजे ओपन होता है शाम को। तो ये दोनों मार्केट जब ओपन होते हैं तो कुछ वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है Bitcoin के अंदर, तो वो हमें हम लोग देखेंगे पूरा किस तरीके से। और ये जो लंदन स्टॉक एक्सचेंज है ये डेढ़ बजे खुलता है और सुबह जो दस बजे है ये बंद होता है, ठीक है। चलो एक बार इसको देखते हैं। मैं आपको सबसे पहले गूगल पे लेके चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम लोग चलेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मैं सर्च करूँगा यहाँ पर कि जो Bitcoin है वो सबसे पहले किसके डिपेंडेंट है, ठीक है, को रिलेटेड किससे है, Bitcoin को रिलेशन फाइंड करते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, ओके। मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ को रिलेशन विथ विच, ठीक है, इंडेक्स, ओके। तो यहाँ पर हम लोग ये सर्च करते हैं, ओके। चलो यहाँ पर Bitcoin पियर्सन कोरिलेशन बता रहा है थर्टी डी, ठीक है। अभी हम लोग इस पर सबसे पहले वाले पे क्लिक करेंगे। अभी हम लोग सिर्फ रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं कोई हवाबाजी में बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। गाइस अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये बीटीसी पियर्सन कोरिलेशन है, थर्टी डी है, ठीक है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो एस एन पी फाइव हंड्रेड और गोल्ड और नास्डेक के साथ इसका रिलेशन क्या है। तो हमें तो सिर्फ दो देखना है, ये एस एन पी फाइव हंड्रेड और नास्डेक, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखो तो इसका जो रिलेशन है ना ये बहुत अच्छा है। अगर मार्केट देखो, अगर नास्डेक अगर ऊपर जाता है तो ये क्या नाम है, जो Bitcoin है ये भी ऊपर जाता है, ओके। अगर यहाँ पर ये नास्डेक नीचे गिरा हुआ रहता है तो Bitcoin के भी गिरने के चांसेस रहते हैं, ओके। तो इस तरीके से कोरिलेशन यहाँ पर है, ओके। आप यहाँ पर देख सकते हो आके, ये कोई देखो गाइस इसका कोई मैं यहाँ पर स्पॉन्सरशिप नहीं है बिल्कुल भी, ओके। तो अगर आप यहाँ पर आके देखना चाहते हो कहीं से भी देखो, रिलेशन देखना है आपको कहीं से भी देख सकते हो, ओके। तो मैं अभी इसको क्लोज करता हूँ। अभी गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं चार्ट पर। तो मैंने अभी आपको इस इमेज में ऐसे बताया था, ठीक है, जो शाम के सात बजे है, ओपनिंग टाइम ये है, ठीक है, यहाँ पर, और क्लोजिंग टाइम। तो ओपनिंग टाइम देखना है हमें सात बजे, यानी कि सात बजे इंडियन मार्केट में अगर रेलवे टाइम में मैं देखूँ तो कितना होता है, उन्नीस, ठीक है, तो उन्नीस होता है। चलो वो देखते हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो इस चार्ट को मैंने फिफ्टीन मिनट पे सेट कर रखा है, ओके। अभी सैटरडे संडे तो वॉलेटिलिटी नहीं रहेगा, तो यहीं से देखो ये पैटर्न भी बन रहा है, अभी मैंने मार्क कर रखा है। चलो अभी देखते हैं यहाँ पर अभी ग्यारह तारीख को तो संडे था और ये सैटरडे है और ये फ्राइडे को चलते हैं, क्योंकि सैटरडे को देख सकते हो उन्नीस पे कोई भी मोमेंटम नहीं होगा, ठीक है। ये देखना आप, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल भी कोई भी वॉलेटिलिटी नहीं है। ये देखो यहाँ से ये उन्नीस है, यानी कि शाम के सात बजे जब मार्केट ओपन हुआ, यानी कि लंदन मार्केट, ओ सॉरी नास्डेक और जो एन वाई एस सी है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, ये जब दोनों ओपन होते हैं तो उन्नीस बजे होते हैं, यानी कि शाम के सात बजे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी मोमेंटम नहीं है। लेकिन अभी हम लोग चलेंगे फ्राइडे को, ओके, देखते हैं।
फ्राइडे को उन्नीस, ठीक है, ये रहा, ओके। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपको छोटा मूवमेंट नजर आ रहा होगा, लेकिन ये बहुत बड़ा है, ठीक है। अभी मैं आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके दिखाता हूँ कि ये कितना पॉइंट्स, पॉइंट्स का मूवमेंट है, अप टू डाउन, मतलब एक तरफ एक तरफा आएगा, ठीक है। अभी आप देख सकते हो यानी कि 1300 पॉइंट का इसने यहाँ पर एक साइडेड वन साइडेड मूव दिया है, ऊपर भी गया है नीचे भी आया है, I know, लेकिन 1300 पॉइंट का मोमेंटम देखो यार। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप यहाँ पर बाय या सेल करो, नहीं, ऐसा कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मोमेंटम देखो यार, लिक्विडिटी देखो कितना होता है। तो जो आप लोग कहते हो ना कि यार मेरे को लिक्विडिटी कब मिल सकता है, कब मोमेंटम आ सकता है, बड़े मूव कब मैं कैप्चर कर सकता हूँ, तो वो ये टाइमिंग है, ओके। और किस तरीके से देखो एक एक हज़ार पॉइंट पाँच सौ, अगर आप इस तेरह सौ पॉइंट में से दो सौ पाँच सौ पॉइंट भी कैप्चर कर लेते हो तो इनफ है, ठीक है। अभी मैं आपको और ओके और लेके चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पर फ्राइडे तो हो गया अपना, अब हम लोग चलेंगे यहाँ पर सैटरडे को, ओके, तो सॉरी थर्सडे को। तो थर्सडे को यहाँ पर आप देख सकते हो उन्नीस बजे हम लोग चलेंगे, ओके। यहाँ पर देखो यहाँ से मार्केट ने ओपनिंग दिया, थोड़ा सा गिर रहा था मार्केट पहले भी, तो वो गिरा, ठीक है, नो डाउट वो गिरा। फिर जैसे ही सात बजे, सात बजे थोड़ा सा गिरा, यहाँ पर सपोर्ट लिया और मार्केट का बूम देखो गाइस, ये देखो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ इसमें, इसका मार्केट का एक बार लिक्विडिटी देखो यार, जैसे ही ये दोनों मार्केट ओपन होते हैं ना तो कितना वॉल्यूम देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर से देखो 5000 पॉइंट इसने मूव किया है, ठीक है, 5000 पॉइंट। अगर ये 5000 भी नहीं लो तो यहाँ से अगर मैं कैलकुलेट करूँ, ठीक है, यहाँ तक कितने टाइम तक का था, ये किस बजे तक का है, ठीक है, तो यानी कि दो घंटे के अंदर अंदर वो 250 पॉइंट मूव कर गया। तो मोमेंटम जो आएगा ना वो सात बजे के बाद में ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यानी कि सात बजे, यानी कि जब भी सात बजेंगे तो उसके पंद्रह मिनट के अंदर अंदर, पंद्रह मिनट यानी कि पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है गाइस, ये चीज़ ध्यान रखना। तो पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपको आधे घंटे के अंदर अंदर मोमेंटम दिख जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ढाई सौ पॉइंट का इसने यहाँ पर मूव दिया है, ओके, अपसाइड। अभी हम लोग वापस से और चलेंगे, मैं आपको पूरा एनालिसिस करके दिखाऊंगा, ऐसा नहीं है कि कोई फेक चीज़ है ये, बिल्कुल पूरा एनालिसिस है मेरा इसमें। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो ये उन्नीस बजे का, ठीक है, यहाँ पर जैसे ही मार्केट पूरा यहाँ पर कंसोलिडेशन कर रहा था तो यही जैसे ही सात बजे, सात बजे के बाद में जो गिर रहा था वो और गिरता गया। यहाँ से देखो कितना मोमेंटम दिया है, यहाँ पर इसने फिर से ढाई हज़ार पॉइंट का, ऑलमोस्ट दो हज़ार चार सौ सत्तर पॉइंट का इसने डाउन मोमेंट दिया है, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हो। अभी हम लोग फिर से चलेंगे आगे, ओके, ये सात तारीख का था वेडनेसडे का, अभी हम लोग ट्यूसडे का देखेंगे, ओके। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये ट्यूसडे का है, जैसे ही यहाँ पर उन्नीस बजे यानी कि सात बजे, तो यहाँ पर से मोमेंटम देखो कितना भयंकर आया। अगर मैं यहाँ से कैलकुलेट करूँ तो ये कितना पॉइंट का है, ये है सत्रह सौ पॉइंट का, ठीक है, फिर से यानी कि हज़ारों हज़ारों पॉइंट का मोमेंटम यहाँ पर आ रहा है, ओके। हज़ार पॉइंट से तो अभी हमें एक भी कम नहीं मिला है, पंद्रह सौ से भी कम नहीं मिला है, ओके। फिर से मैं आ चुका हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो ये फिर से ये कौन सी डेट का, ये मंडे का था, अभी हमने ट्यूसडे का देखा था, अब ये मंडे का है। डेली मैं इसे एनालाइज करता हूँ, ये बहुत अच्छा मोमेंटम देता है, ठीक है। ये आठ पैता अठारह पैंतालीस और ये सात बजे का, ठीक है। अब यहाँ से देखो आप, यहाँ से अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो कितना पॉइंट है ये गाइस, साढ़े पाँच हज़ार पॉइंट है, पाँच हज़ार छः सौ नौ है। तो यार ये सोचो आप लोग, ठीक है, ये ये अच्छा पॉइंट कैप्चर करने का ये बहुत अच्छा मौका है, ठीक है। पाँच हज़ार छः सौ पॉइंट यहाँ पर मुझे कैप्चर करने को मिल रहे हैं, ओके। अभी मैं फिर से आगे चलता हूँ, ठीक है। ऐसा मैं आपको पूरा बैक टेस्ट करके दिखा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो पूरा मार्केट यहाँ पर कैसे कंसोलिडेशन कर रहा था, ये देखो, ठीक है। जैसे ही उन्नीस बजे, ठीक है, यानी कि जैसे ही सात बजे, ये सात यहाँ पर बज चुके हैं, ठीक है। तो जैसे ही पंद्रह मिनट के अंदर अंदर दो तीन कैंडलों में ही इसका आपको असर देखने को मिलेगा। अब देखो डाउन मोमेंट देखो, तीन हज़ार आठ सौ पॉइंट इसने दिए हैं डाउन साइड, ओके। फिर ये उसके बाद में और गिरा है, और गिरने का तो मेरे को नहीं पता कि ये कब तक गिरेगा, लेकिन आपको एक अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा आराम से। आप और बैक टेस्ट करना, ये सैटरडे और संडे का मार्केट है, ठीक है, ये संडे का है तो बिल्कुल साइडवेज है। मैं हमेशा कहता हूँ सैटरडे संडे ट्रेड मत किया करो, ओके, ट्रैप होंगे। अब मार्केट में फिर से उन्नीस बजे हम लोग चलते हैं, ये रहा हमारा उन्नीस, ओके। अब आप यहाँ पर देख सकते हो ये रहा उन्नीस, ठीक है। मार्केट में थोड़ा सा अपसाइड आया, लेकिन उसी जगह से जो सब रजिस्टेंस था यहाँ पर आप देख सकते हो, उसी से रिजेक्शन देके कितना पॉइंट फॉल किया है, ये देखो, ये गिरा है तीन हज़ार पॉइंट। तो इस तरीके से आप बैक टेस्ट करो। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि डायरेक्टली आप आओ और सात बजे ट्रेड लगा दो, नहीं, आप पहले इसको बैक टेस्ट करो अच्छे तरीके से, आपको समझ में आने लग जाएगा कि हाँ इस तरीके से मोमेंटम आता है, और फिर आप उसके अकॉर्डिंग अपना ट्रेड यहाँ पर लगा सकते हो, ओके। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, ये मैं आपको बस ये बताना चाहता था क्योंकि मैंने इसका एनालिसिस किया है, ठीक है, बहुत अच्छा इसमें मेहनत भी लगी है। तो यार एक लाइक तो इस वीडियो के लिए बनता है, ठीक है। अगर आपको अच्छा मोमेंटम कैप्चर करना है तो इस टाइम पे आके कर सकते हो, ओके। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thank you guys.